नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Fifteenth of September 2024 Sunday का दिन, कल सिक्सटीन ऑफ सितंबर को Bajaj Housing Finance का ipo लिस्ट होने वाला है। कई सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में होंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मिलने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, जो कि Bajaj Housing Finance का ipo कल के दिन लिस्ट होने को तैयार है, तो ipo से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके दिमाग में नहीं होंगे। आपके दिमाग में क्वेश्चंस होंगे कि अगर आपको ipo अलॉट हो चुका है तो क्या करना है, Fresh बाय करना है, सेल करना है, लिस्टिंग गेन पे बुक करना है, या फिर अगर आपको ipo अलॉट नहीं हुआ है तो क्या करना है। सो, सारे के सारे क्वेश्चंस को हम लोग इस इंपॉर्टेंट वीडियो में कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। Let's go. जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि Bajaj Housing Finance का ipo का जो प्राइस बैंड था वो था 66 to 60 to 70 rupees, that is 70 rupees का अगर कट ऑफ पकड़ के चलें तो 70 रुपये के प्राइस पे Bajaj Housing Finance का ipo आप लोग को एलोकेट हुआ है। अब सिक्सटीन ऑफ सितंबर जो कि लिस्टिंग डेट है उस पर क्या एक्सपेक्टेड लिस्टिंग प्राइस है पहले उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों आज के दिन के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बात करें तो मार्केट में जो, जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, मतलब जो out of the listed market जो कच्चा है, जो कच्चा बाज़ार है, जो डब्बा बाज़ार है जहाँ पर you know ये शेयर्स बिक रहे हैं, वहाँ पर इस शेयर की price as on date is somewhere seventy seven to seventy nine rupees over and above its original price. मतलब इस स्टॉक के बारे में बात करें तो करीब करीब 149, 150 के आसपास ये स्टॉक ग्रे मार्केट प्रीमियम पे ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। That is stock straight away आपकी कैपिटल को डबल करने के लिए तैयार है on the very first day of its listing. अब क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि अगर स्टॉक 149, 150 के आसपास लिस्ट होता है तो हमें क्या करना चाहिए? Should we you know should we book on listing date? अब दोस्तों मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि जब कभी भी आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीजन लेना है तो आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ के लेना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं अपने बारे में बताऊँगा कि मैं अपनी स्ट्रैटेजी क्या रखे हुए हूँ और मेरी स्ट्रैटेजी के पीछे का रीज़न और लॉजिक क्या है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। Ultimately it is your choice what are you going to do about it. So present listing के हिसाब से दोस्तों जब कभी भी ipo लिस्ट किया जाता है तो कंपनी अपनी तरफ से अपने जो मार्केट कैप है उसको मैक्सिमम लेने की कोशिश करती है। मतलब अगर कंपनी को लगता है कि भाई मेरे जो मार्केट के मतलब मेरी जो कंपनी की वैल्यू होनी चाहिए सौ रुपये होनी चाहिए, तो वो डेफिनेटली अपने जो इवैल्यूएटर्स हैं उनसे इस प्रकार का इवैल्यूएशन करवाती है अपने फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस को शो करके कि वो सौ रुपये का जो मैक्सिमम लीवरेज है एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास, दो सौ, वो कंपनी लेने की कोशिश करती है। So present market cap of Bajaj Housing Finance as on date as per seventy rupees, जो सत्तर रुपये का कट ऑफ प्राइस है उसके हिसाब से 58,297 करोड़ है। तो कहने का मतलब ये है कि ऑलमोस्ट 60,000 करोड़ का तो ये लिस्टिंग है। लिस्टिंग होने से प्री लिस्टिंग का वैल्यूएशन है। अगर ये स्टॉक लिस्ट होता है से 149, 150 के रुपीस के आसपास, तो सिंपल सी चीज़ें सत्तर रुपये की जो वैल्यूएशन थी साठ हज़ार करोड़ की, वो तो ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा पहुंच जाएगी। तो मतलब आप मान के चलिए एक लाख बीस हज़ार करोड़, एक लाख पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी की वैल्यूएशन पहुंचेगी। So one lakh twenty five thousand crore के वैल्यूएशन की अदर कंपनीज की क्या हालात है, जरा उसको एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों Bajaj Housing Finance जिस सेक्टर में काम कर रहा है, हाउसिंग फाइनेंस के सेक्टर में, उसमें जो बड़ी बड़ी लीडिंग कंपनीज हैं, कौन कौन सी कंपनीज हैं जरा आप उनको देखिए। पहली है दोस्तों हडको, L I C housing finance. L I C housing finance इस समय दोस्तों जो मार्केट कैप है उसकी सिर्फ और सिर्फ चालीस हज़ार करोड़ रुपए की है। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के बारे में बात करें, तीस हज़ार करोड़ की भी मार्केट कैप नहीं है। वहीं पर अगर छुटके भाई की बात बात कर लें, आधार हाउसिंग फाइनेंस बीस हज़ार crore, Aptus value housing finance सोलह हज़ार करोड़, आवास फाइनेंसियर्स चौदह हज़ार करोड़। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि क्या ये कंपनीज जो जो तीस तीस चालीस चालीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप लेकर के बैठी हैं, वहीं Bajaj Housing Finance जो एक लाख पच्चीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप पे ओपनिंग शो कर रही है, तो क्या Bajaj Housing Finance के फाइनेंशियल्स इन सभी कंपनी से ज़्यादा स्ट्रांग हैं? उसको देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं हम लोग Bajaj Housing Finance का परफॉर्मेंस कैसा रहा है in the recent past years. तो दोस्तों ये डेटा आपके सामने है, एज you can see. हम लोग पिछले दो तीन क्वार्टर को देख लेते हैं। पिछले साल जून 2023 में कंपनी ने सेल्स पोस्ट करी थी 462 करोड़ की। अभी जून 2024 में कंपनी ने जो प्रॉफिट्स पोस्ट किए, सेल्स पोस्ट करी थी जून 2023 में 1763 करोड़ की। अभी जून 2024 में कंपनी ने सेल्स पोस्ट करी, दोस्तों ये Bajaj Housing Finance का डेटा है, 2200 करोड़ की। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें दोस्तों तो कंपनी ने प्रॉफिट्स अभी जून 2024 में पोस्ट किए हैं 483 करोड़ के, जो कि पिछले साल के कंपैरिजन में पिछले साल में 462 करोड़ के प्रॉफिट्स पोस्ट किए थे। तो there is hardly there is hardly any around five percent का जंप है प्रॉफिटेबिलिटी में as compare to the last year performance. ठीक है, तो 2200 करोड़ की सेल्स हुई हैं इसकी जून 2024 क्वार्टर में और 483 करोड़ के प्रॉफिट्स हुए हैं Bajaj Housing Finance के। वहीं पर इसके पीयर्स में अगर हम लोग सिर्फ बजाज पीएनबी हाउसिंग को कंपेयर करें, अभी अभी हम लोग एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को भी कंपेयर करेंगे, तो पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने अभी इस जून 2024 क्वार्टर में 439 करोड़ के प्रॉफिट्स पोस्ट किए हैं। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? पिछले क्वार्टर में 444 करोड़ के प्रॉफिट्स पोस्ट किए थे मार्च क्वार्टर में। सेल्स के बारे में बात करें, 1813 करोड़ की सेल्स कंपनी ने पोस्ट करी थी, Bajaj Housing Finance में 2200 करोड़ के आसपास की सेल्स पोस्ट करी है, लेकिन प्रॉफिट्स आर ऑलमोस्ट सेम. वहीं पर अगर L I C housing finance को कंपेयर कर लें तो जहां Bajaj Housing Finance की सेल्स 2200 करोड़ की है और प्रॉफिट्स 483 करोड़ के हैं, वहीं L I C housing finance, दोस्तों ये L I C housing finance का डेटा है, सेल्स इज अप्रोक्सीमेटली 6800 करोड़ और प्रॉफिट्स आर 1300 करोड़।
मतलब जो आप Bajaj Housing Finance का डेटा देख रहे हैं उसके कंपैरिजन में आप खुद जोड़ लीजिए, जहां 2200 करोड़ कहाँ 6700 करोड़ की सेल्स हैं। जहां प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो प्रॉफिट्स ऑफ, अ, जहां Bajaj housing finance are mere 483 crore, वहीं पर अगर हम लोग, अ, LIC housing finance के बारे में बात करें तो 1300 करोड़ के प्रॉफिट्स LIC housing finance ने पोस्ट किए हैं। अब दोस्तों प्राइस में वैल्यूएशन के बारे में बात कर लेते हैं, मतलब दोनों में वैल्यूएशन का क्या डिफरेंस है। तो दोस्तों ये बात सेपरेट है कि Bajaj Housing Finance का LIC Housing Finance से कोई कंपैरिजन ही नहीं, कहाँ वो प्राइवेट कंपनी, कहाँ वो हाई ग्रोथ मॉडल, कहाँ बजाज की पेडिग्री। लेकिन दोस्तों हम लोग नंबर्स पे बात कर रहे हैं, वही नंबर्स से बात करें तो जहाँ Bajaj Housing Finance का as on date return on equity है करीब करीब 15% के आसपास, LIC Housing Finance का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो है 16%, ठीक है। वहीं पर बात करें प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, जहां पर Bajaj Housing Finance आपको 33 के पी पे मिल रहा है और जब इसकी लिस्टिंग होगी तो इसका जो पी होगा वो कहाँ होगा आप देख लीजिए, प्राइस इसका डबल हो जाएगा जा करके, और क्योंकि मार्केट कैप भी इसकी डबल हो जाएगी ना। वहीं पर अभी, अभी हमको LIC Housing Finance मिल रहा है 8 के पी पे। अब दोस्तों जो चीज़ आपको मतलब आप एट सिक्स मतलब आप समझ लीजिए कि एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, आठ गुने वैल्यूएशन पे आपको Bajaj Housing Finance मिल रहा है as compare to LIC Housing Finance. LIC Housing Finance जो कि प्रॉफिट्स के मामले में कहाँ पर खड़ा हुआ है। अब दोस्तों ये बात भी फैक्ट है कि LIC Housing Finance और PNB Housing Finance PSU companies है, गवर्नमेंट, अ, रिलेटेड कंपनीज है, तो उतनी अच्छी ग्रोथ आपको इनमें दिखाई नहीं पड़ेगी। But I keep it aside. दोस्तों प्रेजेंट वैल्यूएशन के मॉडल में बात करें तो PNB Housing Finance आपको उस प्राइस से मिल रहा है जिस प्राइस पे स्टॉक 2018 पे ट्रेड कर रहा था, बल्कि उससे भी नीचे। वहीं पर अगर LIC Housing Finance के बारे में बात करें दोस्तों ये स्टॉक आपको उस प्राइस से मिल रहा है जिस प्राइस पे स्टॉक 2017, 2018 में ट्रेड कर रहा था। Now my question is कि ऐसे में दोस्तों Bajaj Housing Finance जो कि डेढ़ सौ रुपये के आसपास लिस्ट होगा, मेरे हिसाब से if you ask me this is an extremely high valuation, तो मेरे हिसाब से मैं अभी स्टॉक में इस प्राइस पे बिल्कुल भी जंप करने की कोशिश नहीं करूंगा। हाँ, मे बी या स्टॉक करेक्ट होता है, मे बी हो सकता है स्टॉक यहाँ से 220, 250 भी चला जाए, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं लॉन्ग टर्म में दोस्तों स्टॉक वही बाय करता हूँ जहाँ पर मुझे वैल्यू दिखाई पड़े, क्योंकि ये तो मार्केट का यूफोरिया है, मार्केट का यूफोरिया शांत हो जाएगा, उसके बाद स्टॉक फिर से गिर के 120, 130 पे आ जाएगा। अगर दोस्तों ये स्टॉक गिर के 100 से 120 के आसपास आता है, I will personally prefer to accumulate at least at least at this range. इसके ऊपर दोस्तों मेरे हिसाब से स्टॉक में एक्यूमुलेशन करने का मेरा कोई पॉइंट नहीं बनता है। मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। दोस्तों मुझे कमेंट्स बताइए आपको बजाज ipo का अलॉटमेंट मिला भी है कि नहीं, और मिला है तो क्या आप इसको कल के दिन बाय करने वाले हैं, किस प्राइस पे बाय करने वाले हैं, आपका विचार क्या है, मेरी Analysis के हिसाब से आपको कौन सा स्टॉक ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है, do let me know in the comments. Do share with your friends जो कि कंफ्यूज हैं कि after all Bajaj Housing Finance के ipo में क्या करना है। Until then bye bye for now.